Exam special series की पहली क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अगर आप क्लास टेंथ के यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हैं और यूपी बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं या जाने की तैयारी में हैं तो बस उल्टी गिनती चालू हो गई है आपके एग्जाम को लेकर के, तो आप लोग बिना समय गवाए क्लासेस को ध्यान से देखिएगा। और पहली बात, एक बात मन में बिठा लेना कि कोई भी एग्ज़ाम लास्ट एग्ज़ाम नहीं होता है। आपकी ज़िंदगी में कई बार इम्तिहान होते हैं, कुछ इम्तिहान में हम पास हो जाते हैं और कुछ इम्तिहान में फेल। बोर्ड एग्ज़ाम के इम्तिहान में अगर आप फेल हो जाते हैं या आपके कम मार्क्स आते हैं तो इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि आपके टैलेंट में कोई कमी है, आपकी स्किल्स में कोई कमी है। सकता है कि आपकी मेहनत में कमी है, लेकिन आपके अंदर टैलेंट किसी अन्य क्षेत्र का, अन्य फील्ड का टैलेंट बहुत अच्छा हो सकता है। इसलिए कोई बात नहीं, आपको अपनी ड्यूटी आज की देनी है, रेगुलर मेहनत करनी है और एग्ज़ाम तक आपको डे बाय डे अपने आप को इम्प्रूव करना है। हर दिन खुद का असेसमेंट करना है, हर दिन खुद को इवेल्युएट करना है कि हम कल कहाँ पे थे और आज कहाँ पर हैं। अगर आप ये करने को तैयार हो तो एग्ज़ाम आप फोड़ दोगे, एग्ज़ाम में कुछ भी हो आप फोड़ दोगे। और अगर आप यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हैं तब तो आपके लिए क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ख़ास क्लास है। तो आज की पहली क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, यानी कि द्विघात समीकरण की। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लेकर के आया हूं दोस्तों। इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं हर चैप्टर के 20 क्वेश्चंस की सीरीज लेके आया हूं। 20 क्वेश्चन की भरपूर प्रैक्टिस करेंगे और बहुत ही जल्द इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये 20 क्वेश्चन कौन से होंगे सुन लो, ये 20 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। आपको इन 20 क्वेश्चंस की तो प्रैक्टिस करनी है, कुछ एक्स्ट्रा हो सके तो वो भी कर लेना, लेकिन इन 20 क्वेश्चंस को तो बिल्कुल मिस मत करना। तो आप अगर रेडी हैं तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए, जो बच्चे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपकी इस कठिनाई में, आपकी इस लड़ाई में आप thank you classes आपके साथ है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। हमें जो दिया गया पहला इक्वेशन है वो ये है, यानी कि पहला जो समीकरण हमें दिया गया है वो समीकरण ये दिया गया है। पहले समझते हैं क्या है। One upon x minus one x minus two plus one upon x minus two x minus three is equal to two upon three. इनमें कंडीशन समझिए दोस्तों, x does not equal to one two और थ्री। इसका मतलब ये हो गया कि आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। You have to keep this in your mind that x X की जो वैल्यू है वो वन, टू या थ्री नहीं होनी चाहिए। इस इक्वेशन में ये दिया गया है दोस्तों कि x की जो वैल्यू है वो ना तो वन आनी चाहिए, ना तो टू आनी चाहिए, ना तो थ्री आनी चाहिए। अगर ये तीनों वैल्यू आती हैं तो आपका जो आपका सोल्यूशन है वो रॉन्ग हो जाएगा। फिर करना क्या है, आपको ये करना है, इसको इस तरीके से सॉल्व करो कि इसकी ये वैल्यू ना आए, बाकी कुछ भी आ जाए। तो बाकी क्या वैल्यू आती है चलिए देखते हैं। तो इसको सॉल्व करने का बहुत ही आसान तरीका होता है दोस्तों, ध्यान देना। सबसे पहले हमें x वाले टर्म को देखना है। X वाले पद किधर है, इस साइड में, यानी LHS में है। LHS में जब x वाले टर्म है और कांस्टेंट टर्म किधर है, कांस्टेंट मतलब जो अचर पद वाले संख्याएं हैं वो इधर है, कोई दिक्कत नहीं, हमको कांस्टेंट, हमें जो है कांस्टेंट एक तरफ मिल गया और वेरिएबल्स यानी चर वाला कॉम्बिनेशन एक तरफ मिल गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। सीधे इनका और इनका लेंगे एलसीएम। तो इनका एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्त जब लेंगे लासा, तो इनका लासा कितना आ जाएगा, इनका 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 एलसीएम आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा। इनका एलसीएम रखते हैं दोस्तों x minus one ये रख देते हैं, ठीक। दूसरा हो जाएगा x minus two. अब देखिए दोस्तों इधर के x minus one x minus two तो हमने रख लिया, इधर वाले में भी x minus two दिख रहा है, तो जब कोई कॉमन पद दोनों में है x minus two x minus two, तो हम उसको दो बार नहीं लेंगे, हम उसे केवल एक बार लेंगे। तो x minus two एक बार ले ही लिया जा चुका है, भले ही इसका लिया है लेकिन लिया जा चुका है, इसका मतलब अब हमें x minus two को लेने की ज़रूरत नहीं है। तो x minus three बचा है और x minus three को ले लिया जाएगा। ये तीनों आपस में मल्टीप्लाई में है यानी गुणे में है, तीनों जब गुणा में है तो ये एलसीएम आ जाएंगे। अब सॉल्व करते हैं, x minus one x minus two का पूरा टर्म जो है, पूरा पद जब यहाँ इससे डिवाइड करेंगे, इसमें जब इस वाले पद को इसमें भाग देंगे, डिवाइड करेंगे, तो क्या होगा दोस्तों, x minus one x minus two का पूरा का पूरा टर्म इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। जब ये पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो गया तो हमारे पास क्या बचा, x minus three. X minus three बचा तो x minus three का मल्टीप्लाई करेंगे वन में, x minus three का जब मल्टीप्लाई वन में हुआ तो कितना आ जाएगा, x minus three. क्योंकि आपको पता है दोस्तों किसी भी नंबर में जब वन से मल्टीप्लाई किया जाता है तो वो नंबर खुद आ जाती है। प्लस का साइन लगा है, प्लस का साइन हम लगा देते हैं। अब इस वाले टर्म से इसमें डिवाइड करते हैं तो x minus two x minus three, x minus two x minus three, ये पूरा का पूरा टर्म क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। ये कैंसिल आउट हो गया तो बचा क्या, x minus one. और जब x minus one बचा तो x minus one का मल्टीप्लाई, ये जो बचा इसका मल्टीप्लाई करेंगे वन में, और जब इसका मल्टीप्लाई वन में हो जाएगा तो आंसर x minus one ही आ जाएगा। तो x minus one ये आ गया इधर, इसको ब्रैकेट में रख देते हैं, equal to two upon three ये वैसे ही रहने देते हैं। अब सॉल्व करते हैं। देखो दोस्तों ये प्लस लगा हुआ है तो x और x जुड़ जाएंगे, कितना हो जाएगा, x और x हो जाएगा टू एक्स, और माइनस, देखो माइनस ये भी माइनस ये भी, जब दोनों टर्म माइनस के हैं तो डिजिट तो हम आपस में ऐड कर लेते हैं, जो संख्याएं हैं वो आपस में जुड़ जाती हैं, लेकिन चिन्ह साइन जो है वो माइनस का ही आएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस दिया गया है। तो थ्री और वन हो जाएगा फोर और साइन माइनस का ही लग जाएगा।
ठीक है, अपान में आप क्या करेंगे दोस्तों, आप ध्यान देना है, इसको क्या लिख देंगे, इसको लिख देंगे x minus one first bracket में, x minus two second bracket में और x minus three third bracket में, और equal to two upon three वैसे ही चलने देंगे। ठीक, ऊपर कुछ कॉमन मिल रहा है, ले लेते हैं। ऊपर कॉमन मिल रहा है टू, तो इधर बच जाएगा एक्स माइनस टू, टू ज़ा फोर, यानी टू बच जाएगा। और अपान में क्या हो गया, ऊपर कॉमन ले लिया हमने टू को, तो ऊपर ये टर्म बच गया, नीचे क्या बचेगा, x minus one first bracket में, x minus two second bracket में और x minus three third bracket में, इक्वल टू ये टू अपान थ्री हो गया। आपको क्या दिख रहा है, x minus two is cancelled by x minus two, ये और ये आपस में कैंसिल आउट हो गए। ठीक है, क्या बचा हमारे पास, two upon x minus one first bracket में और x minus three second bracket में, इक्वल टू कितना आ गया, टू अपान थ्री आ गया ना। अब दोस्तों ध्यान देना यहाँ पे, ये टू इधर न्यूमरेटर में है यानी अंश में ऊपर साइड में, इसको इधर लाएंगे तो कैसा आएगा, डिवाइड में आ जाएगा, भाग में, यानी अगर ये अंश में है ऊपर है तो दूसरे पक्ष में आएगा, दूसरे साइड में आएगा तो नीचे आएगा डिनोमिनेटर में, तो न्यूमरेटर में टू डिनोमिनेटर में टू कैंसिल हो जाएंगे, तो हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे कैंसिल किया जा रहा है, टू वन जा टू, टू वन जा टू, क्या बच गया हमारे पास, one upon x minus one first bracket में और x minus three second bracket में, और इक्वल टू इधर क्या बचा, वन अपान थ्री। अब आप देखिए दोस्तों, अगर हम इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे, क्या कराएंगे, cross multiplication by cross multiplication, अगर इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कराएं दोस्तों तो क्या मिलता है हमको, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ हुआ तो ये तो वही आ जाएगा x minus one into x minus three, पूरा का पूरा सेम टर्म आ जाएगा। थ्री का मतलब देखो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा और इसका मल्टीप्लाई इसके साथ हो जाएगा, तो इसका मल्टीप्लाई जब वन से हुआ तो पूरा वो आ गया और थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। अब सॉल्व कर लेना है, इसको मल्टीप्लाई करो, जब एक्स का मल्टीप्लाई एक्स में हुआ कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर, एक्स का मल्टीप्लाई थ्री में कराएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स, क्यों, क्योंकि यहाँ पे माइनस लगा हुआ है। अब वन का मल्टीप्लाई करिए दोस्तों एक्स में तो माइनस एक्स, क्योंकि माइनस लगा हुआ है, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। अब वन का मल्टीप्लाई जब थ्री में कराएंगे तो वन थ्री ज़ा थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये भी थ्री हो जाएगा, हो जाएगा ना। ये थ्री इधर आएगा तो क्या करेंगे, देखो साइड चेंज करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस, अच्छा देखिएगा दोस्तों ये थ्री एक्स और एक्स मिलके क्या हो जाएंगे, four x, x square minus four x, और ये हो गया प्लस थ्री, इसको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा minus three is equal to zero, three और थ्री कैंसिल आउट हो गए, हमारे पास बचा x square minus four x is equal to zero. अब क्या करेंगे, कॉमन ले लेते हैं, एक्स आ गया कॉमन तो अंदर बचेगा x minus four is equal to zero. अब सेपरेटली हमको एक एक को जीरो कर देना है। जब हम एक्स को जीरो करेंगे तो एक्स समझिएगा दोस्तों ये जीरो होता कैसे है, अगर एक्स देखो इनके और इनके बीच में मल्टीप्लाई का साइन छुपा होता है, होता है ना, ये मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा zero upon x minus four हो जाएगा ना, zero upon x minus four. और जब zero upon x minus four तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। क्यों? आपको पता है जब जीरो में किसी भी नंबर से डिवाइड किया जाता है तो आपका आंसर जीरो हो जाता है। सेम यहाँ पे आ गया, एक्स माइनस फोर से जीरो में डिवाइड किया गया, आंसर जीरो आ गया। पहले हमने इसको इस साइड भेजा है तो हमारा आंसर ये आ गया। अब सेकंड कंडीशन में क्या करते हैं, अब x minus four equal to करते हैं, समझिएगा। पहली कंडीशन ये थी, दूसरी कंडीशन क्या लेते हैं, x minus four is equal to zero. क्यों हो गया, समझिएगा, ये मेन आ गया था हमारे पास एक्स माइनस फोर, अब एक्स मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा डिवाइड में, तो जीरो अपान एक्स हो जाए कि नहीं, तो x minus four is equal to zero, क्योंकि जीरो में किसी भी नंबर से करेंगे डिवाइड तो हो जाएगा जीरो, ये जीरो हो गया, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, प्लस फोर। अब आप देखिए एक्स की आपको दो वैल्यूज मिल गई, पहली वैल्यू क्या मिली आपको एक्स की, आपको एक्स की पहली वैल्यू जो है वो मिल गई जीरो और सेकंड वैल्यू मिल गई फोर। अब आप अपने क्वेश्चन से मैच कराइए, क्वेश्चन में क्या कहा गया था, क्वेश्चन में कहा गया था एक्स की वैल्यू ना तो वन होनी चाहिए, ना तो टू, ना तो थ्री, तो हमारे पास ना तो वन है, ना टू है, ना थ्री है, फोर आ गई है, ठीक है, जीरो आ गई है। जरूरी नहीं कि इनके मतलब आगे पीछे की वैल्यू होगी, कुछ भी हो सकता है। हमने सॉल्व किया, हमें ये वैल्यू मिल गई, ठीक है। तो इनका एक क्राइटेरिया हमें फॉलो करना होता है। ये क्राइटेरिया कहता है कि हमने जो कंडीशन दी है उससे आपको भटकना नहीं है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है हमारा वो क्या कहता है, जरा ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन नंबर टू है दोस्तों, हमें इसमें सॉल्व करना और वैल्यू बतानी है, एक्स की वैल्यू क्या आएगी। क्या बताना है, find the value of x, यानी एक्स को सॉल्व करिए और एक्स की वैल्यू क्या होगी आपको ये बताना है। क्वेश्चन क्या है, one upon a plus b plus x, upon में है पूरा, is equal to one upon a plus one upon b plus one upon c. जहाँ पे कंडीशन है या उसको आप क्राइटेरिया कह सकते हैं कि हमें ध्यान रखना होगा कि ए प्लस बी की जो वैल्यू है, ए और यानी इसमें आपको सॉल्व करना है, ए और बी की जो वैल्यू आए, ए और बी को प्लस करने पे जीरो नहीं होना चाहिए, बस जीरो नहीं होना चाहिए, does not equal to zero का मतलब जीरो नहीं होना चाहिए। क्या करना है, सॉल्व करते हैं। रूल अपना सेम, पहला रूल क्या करते हैं दोस्तों, हमें देखना है, अब समझना है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है, that means कि हमारे पास वेरिएबल जो है वो x है, वेरिएबल क्या है, x, और कांस्टेंट टर्म में क्या बचे, a और b। समझ में आई बात कि नहीं? वेरिएबल्स यानी चर जो है, समझना ध्यान से, ऐसे क्वेश्चन जब आ जाए तो आपको ध्यान रखना है वेरिएबल हमारे पास इस क्वेश्चन में क्या है, x है, यानी कि चर वाली संख्याएं। और कांस्टेंट टर्म कौन से हैं, कांस्टेंट टर्म जो है वो है हमारे पास ए और बी, इनको हम कह सकते हैं अचर, यानी संख्या रूप में अगर संख्या दी गई तो ए और बी है, और अगर वेरिएबल चर में कोई संख्या दी है तो वो है एक्स, तभी एक्स की वैल्यू पूछी गई है। तो क्या करना होगा, अब हमें ध्यान देना होगा, पहले ध्यान दोगे ना क्वेश्चन में।
<clears throat> देखिए दोस्तों, तो पहला काम होता है हम x को एक तरफ ले आते हैं, यानी जो वेरिएबल है उसको एक तरफ ले आते हैं। ये क्या लिखा हुआ है, one upon A plus B plus X, इसको रहने देते हैं। इधर से x वाला टर्म, जो ये वाला टर्म है प्लस में, इधर आएगा तो कैसे ले आएंगे, इधर माइनस में, तो ये आ जाएगा minus one upon X is equal to, इधर क्या बचेगा, one upon A plus one upon B. इतनी बात क्लियर हो रही है, इस तरह बच गया। अब सिंपल तरीका आपको जो सॉल्व करने का होता है वही करना है, यानी कि एलसीएम लेकर के सॉल्व करना है। इसका एलसीएम कैसे लिया जाए तो बताइए कैसे लेना है, वही पहले लेना है a plus B plus X, इसको रख देंगे फर्स्ट ब्रैकेट में, ये पूरा का पूरा, क्योंकि डिनोमिनेटर यानी नीचे हर में a plus B plus X है, इसको रख देना है और इंटू में एक्स लगा देना है। ये डॉट जो लगा है वो इंटू है, पॉइंट नहीं है, ठीक है। जो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है उसको डॉट कहते हैं, इंटू के लिए रिफर होता है ये, ठीक है, इंटू को रिप्रेजेंट करता है। अब देखिए ये वाला टर्म जब इसको डिवाइड करेगा तो पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ए प्लस बी प्लस पूरा कैंसिल कर देगा, बचेगा क्या, एक्स। गुड, तो एक्स का वन मल्टीप्लाई हुआ तो कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, माइनस कर दिया। अब देखिएगा दोस्तों, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, क्या बचा हमारे पास, A plus B plus X, क्योंकि ये इस पद को कैंसिल कर दिया टर्म को, बचा ये, तो इसका वन मल्टीप्लाई तो ये आ जाए, इसको ब्रैकेट में रख लेंगे, इक्वल टू, ब्रैकेट में क्यों रखेंगे, ब्रैकेट में आप ध्यान रखिएगा, ब्रैकेट में रखिएगा, क्यों, क्योंकि अगर ब्रैकेट के पहले माइनस होगा तो, और अगर आपने ब्रैकेट में नहीं रखा तो गलत हो जाएगा आपका आंसर। यहाँ पे देखिए माइनस लगा था पहले, इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए हमने ब्रैकेट में लगाया। आपने इसके पहले वाला क्वेश्चन देखा, हमने उसको भी ब्रैकेट में रखा था, जबकि उसमें माइनस नहीं दिया गया था, प्लस दिया गया था। वो इसलिए क्योंकि अगर प्लस होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन माइनस होगा और आपने साइन चेंज नहीं किए तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए इस चीज़ का बहुत ही विशेष ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, इनको इनको कैसे सॉल्व करेंगे, इनमें एलसीएम क्या आ जाएगा, ए बी, ए और बी का मल्टीप्लाई, ए बी एलसीएम आ गया, ए से ए कैंसिल हुआ, बचा क्या बी, बी का करेंगे वन मल्टीप्लाई, बी वन ज़ा बी, प्लस का साइन प्लस लगा दिया, बी से बी कैंसिल आउट हो गया, बचा ए, ए का वन मल्टीप्लाई हुआ तो ए वन ज़ा ए, क्लियर। अब देखिए सॉल्व करते हैं, एक्स माइनस, अब देखिए ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो अंदर के साइन क्या होंगे, चेंज हो जाएंगे, तो ए हो जाएगा माइनस का, बी हो जाएगा माइनस का और एक्स भी हो जाएगा माइनस का। अपान में क्या बन जाएगा, A plus B plus X और इंटू में क्या बन जाएगा, X equal to B plus A upon A B, ये हो जाएगा। अब देखिए एक्स एक माइनस का और एक एक्स प्लस का कैंसिल आउट हो जाएंगे, यहाँ क्या बचेगा, माइनस से माइनस बी। जरा दिमाग अगर लगाएं दोस्तों तो यहाँ पे अगर माइनस को कॉमन ले लें तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा ए प्लस बी, दोनों प्लस के हो जाएंगे, और अपान में कितना हो जाएगा a plus b plus x और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, चाहे ये बी प्लस ए है चाहे इसको ए प्लस बी रखे, कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। चलिए बी प्लस ए ही रहने देते हैं और अपान में ए बी। अब आप देखिए दोनों न्यूमरेटर में है सेम सेम, तो ये पूरा ये पूरा टर्म कैंसिल हो जाएगा, प्लस माइनस की वजह से नहीं होगा, ध्यान रखना, प्लस और माइनस की वजह से कैंसिल नहीं होगा, ये पूरा टर्म इधर अपान में आ जाएगा, इस वजह से कैंसिल हो जाएगा, ध्यान रखना है इस चीज़ को। ये पूरा टर्म न्यूमरेटर में है और सेकेंड साइड आएगा तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, यानी नीचे आएगा, तो नीचे और ऊपर की वजह से कैंसिल हुआ है, मैंने शॉर्टकट में कर दिया है। अब देखो यहाँ पे वन वन टाइम में कैंसिल हो गया, तो क्या बचा यहाँ पे minus one upon a plus b plus x और इंटू में आ गया एक्स, इधर क्या बचेगा वन अपान ए बी, इतना आ गया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं दोस्तों, क्या कराते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, तो इसका पूरे का मल्टीप्लाई वन से होगा तो कितना हो जाएगा a plus b plus x और इंटू में एक्स वैसे ही आ जाएगा, वन से मल्टीप्लाई इक्वल टू लगा दिया। ए बी का मल्टीप्लाई जब माइनस वन से होगा तो क्या हो जाएगा माइनस में ए बी आ जाएगा, ठीक। अब कराते हैं मल्टीप्लाई, तो एक्स का मल्टीप्लाई इससे कराएंगे तो क्या वैल्यू आ जाएगी बताइए दोस्तों, क्या आ जाएगा, एक्स का एम मल्टीप्लाई हो तो ये हो जाएगा ए एक्स प्लस बी से मल्टीप्लाई होगा, देखो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ भी कराएंगे, बी के साथ भी और एक्स के साथ भी। बी के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा बी एक्स, एक्स के साथ होगा तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर, बन जाएगा कि नहीं। और ये जो माइनस में इसको इधर ले आते हैं, इधर आएगा तो ये कैसा हो जाएगा प्लस में ये हो जाएगा ए बी और is equal to zero, zero हो जाएगा। आप सॉल्व कर लीजिए, आप इसको ठीक ठाक ऑर्डर में लिख लीजिए, ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, पहले इसको रख देते हैं, एक्स वाले टर्म को बाद बीच में रख देते हैं, a x plus b x रख सकते हैं दोस्तों, और इधर कांस्टेंट वाला ए बी वैसे ही हो जाएगा। मतलब कैसे, ध्यान दीजिएगा कि हमने क्या किया, इस वाले टर्म को यहाँ रख दिया और ये दोनों जो टर्म थे इनको यहाँ पे रख दिया, ए बी वाले को यहाँ, इन दोनों टर्म को हमने यहाँ पे रख दिया, ठीक, रखा है केवल समझने के लिए। अब क्या बन जाएगा, इनमें कॉमन ले लो, यहाँ पे हो जाएगा एक्स, तो इधर बचेगा एक्स प्लस ए, ठीक, यहाँ पे कॉमन लेंगे बी, बी दोनों में है, बी कॉमन आ जाए, सॉरी इक्वल टू जीरो भी तो लगा देना यहाँ पे, ये हो जाएगा एक्स प्लस, यहाँ पे क्या बचेगा ए बचेगा, ए बचा लिया इक्वल टू जीरो, ठीक, x plus a x plus a दोनों ब्रैकेट में आ गए, क्या कर सकते हैं x plus a first bracket में कॉमन आ गया, सेकेंड ब्रैकेट में एक्स प्लस बी कॉमन आ गया, इज इक्वल टू कर दिया जीरो। अब सॉल्व करेंगे, इफ पहली कंडीशन क्या होगी दोस्तों, if x plus a is equal to zero, ये जीरो कैसे हो गया, मैंने बताया था ना, जब इस वाले को अपान में ले जाएंगे तो अपान में आएगा, मल्टीप्लाई के साथ है इधर आएगा अपान में, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, इसलिए डायरेक्ट जीरो कर दिया जाता है, ठीक है।
तो x plus ए की वैल्यू जीरो, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी बताइए, x plus ए की वैल्यू जीरो तो x is equal to, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, माइनस में a वैल्यू इसकी आ गई, ठीक है। सेकंड कंडीशन क्या है, इफ अब x plus B को जीरो करेंगे, x plus b is equal to zero क्यों हो जाएगा, क्योंकि x plus इधर मल्टीप्लाई में, इधर आएगा डिवाइड में, डिवाइड में आया तो जीरो हो जाएगा। तो x plus B की वैल्यू आ गई जीरो, तो x की वैल्यू क्या होगी, b plus में है, दूसरे साइड जाएगा तो माइनस में, यानी कि x की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस में b। और ये लीजिए ये हो गया आंसर को जाए, क्लियर है ना बात, इस तरीके से। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, x की वैल्यू माइनस ए और x की वैल्यू माइनस बी, ये दो आंसर आपके आ जाएंगे। तो उम्मीद करूं आपको ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा।